Hi, when it's math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. आपके सामने एक बहुत बेसिक सा बट मल्टीपल कॉन्सेप्ट का एक क्वेश्चन है। That's why I have written advance number system. मैं चाहता हूं वीडियो को करो पॉज और इस क्वेश्चन को करो आप सॉल्व। तो I hope आपने वीडियो पॉज किया होगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा। ये बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, आइए सॉल्व करते हैं। हमें चेक क्या करना है, सेवन से डिविजिबिलिटी। एंड नंबर कौन सा है, नंबर है ए बी सी ए बी। एक फाइव डिजिट का नंबर जिसमें लास्ट टू डिजिट और फर्स्ट टू डिजिट सेम है। तो ये सब कुछ डिपेंड करता है कि अगर मेरा सी सेवन से डिवाइड हो जाए तो नंबर भी डिवाइड हो जाएगा। ये मैं कैसे बोल पाऊंगा? तो आप देखो आपके पास नंबर क्या लिखा हुआ है, A B C A B. अगर आप इसे नंबर सिस्टम फॉर्मेशन में लिखोगे तो ये ए बी इंटू क्या है, थाउजेंड, प्लस सी इंटू क्या है, हंड्रेड, प्लस क्या है, ए बी। ये नंबर फॉर्मेशन में आप लिख रहे हो, आपको इसको सेवन से डिवाइड करना है। मुझे ये पता है कि वन थाउजेंड वन सेवन से डिवाइड होता है तो थाउजेंड अगर सेवन से डिवाइड होगा तो रिमाइंडर सिक्स देगा और माइनस वन देगा। तो मैं इसका रिमाइंडर इक्विवेलेंट लिख सकता हूं कि ये माइनस ए बी है, प्लस सी इंटू अगर ये सेवन से डिवाइड होगा तो टिल नाइनटी एट डिवाइड देगा, इंटू टू होगा, प्लस ए बी, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। देखो आपको पता है कि टू तो सेवन से डिवाइड नहीं हो रहा है, बट अगर सी सेवन से डिवाइड हो जाए तो पूरा नंबर सेवन से डिवाइड हो जाएगा। तो प्लीज आपको ये बात पता होनी चाहिए, एनी फाइव डिजिट नंबर जिसके फर्स्ट टू डिजिट और लास्ट टू डिजिट सेम होते हैं तो वो मिडिल डिजिट पे डिपेंड करता है सेवन से डिवाइड होने के लिए। सी सेवन से डिवाइड कब होगा, जब यहाँ पे जीरो होंगे या सेवन होगा। मतलब हम ये बोल सकते हैं C has two value zero और सेवन। ये तो सी का वैल्यूज था, हमें ए बी का वैल्यू क्या मिलेगा? देखो ए जीरो नहीं हो सकता है because it's a five digit number, leading digit कभी भी जीरो नहीं हो सकती है। तो ए जो भी होगा वन से स्टार्ट होगा, बी इंडिपेंडेंट होगा। अब मैं आपको बताता हूं कि मैंने बोला क्या, we have A B C A B. C के वैल्यू चाहे तो जीरो होंगे, मैं फिर से लिख रहा हूं A B C A B, या तो सेवन होंगे, ये मुझको पता है। Now A B is a double digit number, तो वो टेन से स्टार्ट होगा। एक नंबर ये भी हो सकता है टेन जीरो टेन, और कहां तक जाएगा, नाइनटी नाइन तक जाएगा। ये मैं आपको बता रहा हूं, ये केसेस कैसे मैंने डिसाइड किया कि मुझको पता है if C is the zero, this is a double digit numbers, तो डबल डिजिट नंबर्स होते कहां से हैं, टेन से स्टार्ट होकर नाइनटी नाइन तक। यहां पे टोटल जो नंबर टेन यहां पे आएगा, यहां भी टेन होगा, यहां इलेवन होगी तो यहां भी इलेवन होगा, यहां नाइनटी नाइन होगा तो यहां भी नाइनटी नाइन होगा, because A can not be zero. तो ये टोटल हमारे पास जो है नाइनटी नंबर्स हैं। अगर सी जीरो है तो हमारे पास नाइनटी नंबर्स हैं। इवन सी अगर सेवन है तो ये वैल्यू टेन से नाइनटी नाइन जाएगी। आप बहुत ईजिली अगर आपके कॉन्सेप्ट्स आपके साथ हैं, आपको सब कुछ आपको पता है, तो for the seven we have ninety such numbers and for the zero we have ninety such number. The total number possible is ninety plus 90 is 180। So the 180 is the answer of this question. मैंने इसको कैसे बताया, कैसे बनाया, मैं आपको बताता हूं, फिर से रिपीट करता हूं। 7 इज 1001 को फॉलो करता है। अगर आपके पास A B C A B है तो आपको एक बात तो पता होनी चाहिए कि अगर इसमें हम रिमाइंडर्स थ्योरम का नंबर सिस्टम का फॉर्मेशन मैं डालूं तो मुझको पता चल जाएगा कि ये इस A B, the first A B and the last A B, ये कैंसिल आउट होंगे। सब कुछ डिपेंड करता है सी पे। जब सब कुछ सी पे डिपेंड करता हो, सी सेवन से डिवाइड होना चाहिए, तो सी का वैल्यू चाहे तो जीरो होगा या सेवन होगा, इतना तो आपको क्लियर है। अगर आपने सी को फिक्स कर दिया जीरो, तो A B is a double digit number, ये जीरो से स्टार्ट नहीं हो सकता है, तो ये टेन से स्टार्ट होगा और 99 तक जाएगा, 90 सच नंबर बनेंगे, क्योंकि अगर आपने यहाँ पे 10 डाला है तो 10 ऑटोमेटिकली यहाँ पे भी लेके आएगा। तो हमने 90 नंबर्स जीरो के लिए फाइंड किए, 90 नंबर्स हमने 7 के लिए फाइंड किए, so total number of n is 180, जहां पे ये 7 से डिवाइड होगा। You take any numbers 23, 7, 23, आप इसको 7 से डिवाइड कर दो, ये 7 से डिवाइड होगा। तो आपको ये सारे basic concept of number system पता होने चाहिए, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो this is a detail solution of A B C A B divisible by 7 for your upcoming examination. अगर आपके कोई भी डाउट हो तो feel free to ping me anywhere on the social networking site. आप दो अपना बेस्ट, मैं देता हूं अपना best, and let's crack the examination.